वरणिवे सरमनिय दर्ष्यनं मंदहा सरुचिरान नाम्बुजं पूजितं सुरनरोत्त मेरमुदा धर्मनंद नमहं विचेंत ये ओमवतारिने स्रिस्वामिनारायनाय नमो नमहं स्रे सहजानन्दाय नीलकंठाय चनमो नमहं श्रे गुरुचर्ण कमले भ्यो नमो नमहं बुलोर्ष्रे स्वामिनारयन भगवानने श्रे हरे कृष्ण महराजने जै स्रे घनश्या महराजने कथा सांभण नारा नाना मोटा दरेक भग्तों ने खूब है थे जै श्रे स्वामिनारयन श्रे हरे चरित्राम्रुच सागर पूर्त्रण तरंग दस भगवान श्रे हरे भाडेर्मा पधार्या छे उत्त्रायननों पवित्र पर्वच्छे आ पुण्यकाड मां गामना राजा गामना लोको महराजने प्राड़त्ना करे चे आ पुण्यकाड मां अमने पुण्यनु काम करवादो अमारू अन्न आप स्विकारो अमारू आ दान आप स्विकारो गामना लोको नो प्रेम जोई भगवान स्रेहरी गामना लोको नी रसोई जमे छे त्या रोकाया छे खुब सरस्य भनवायो जन्तयु छे ए सोहरितिन को बेसारत पासा माहा ब्रेध जानी के द्रध दासा ए ब्रुद्ध बीन सभासो सभान सुहाये यू जानी के हरी बहुत बुलावे भगवान स्री हरी सभाकरी ने बेठा छे मुक्तानंद स्वामियादिक मुटेरा संतो पधारिया छे एवामा वुरुद्ध रामदास जी स्वामी पधारिया येमने वुरुद्ध जानी वडील जानी मुटा संत जानी भगवान स्री हरी ये सामेन बेशवादी दा तेमने अतिसे वुरुद्ध अने द्रढ दासत्प भाव वाला जानी पोतानी पांसेज बेशारता एसोहरी तिनकु बेशारत पांसा पोतानी पांसेज बेशारता भगवान छे गुरुष्थाने छे चता वडीलोने वुरुद्ध संतने केवु सनमान आपता गणा बधा प्रकारना विवेक को अपना सास्त्रों मा लख्या छे वानी विवेक, बेशवानों विवेक, बोलुवानों विवेक, चालवानों विवेक, जम्वानों विवेक, निमान गतिनों विवेक गणा बधा प्रकारना विवेक को सास्त्रों मा लख्या छे ये मनों एक आबू मोटो विवेक छे आपना करता कोई उम्मर मा वडिल होई आपना करता कोई अस्रम मा वडिल होई आपना करता कोई ग्नान मा वडिल होई आपना करता कोई गुण मा वडिल होई आपना करता कोई तप मा वडिल होई इने मान आपवो इने आदर आपको खुब सरसको ये लख्यू छे नानो मानस मोटाने मान आपे और मोटो मानस नानाने प्रेम आपे तो समाजना मुट्टा भागना प्रस्नो उभाथता जटके जाई डक्सने प्रजापती तरीके निम्या प्रजापती सभामा आवे अने भगवान भोडा नाथ भोडा छे पन एक विवेक चुकी जाई जेने प्रजापती ना स्थाने निम्यों छे प्रजानों पिता जे गणाई छे जेनू सनमान करवा माटे 33 करोड देवता उभा थाई पन ए समय माँ जे सभानों समय छे ज्यारे मान अने सनमान आपवानों समय छे ए समय माँ दक्स प्रजापती ज्यारे आवे छे त्यारे भोडा नाथ भोडा भगवान संकर आखो बंद करी विश्णूनू द्यान करवामा एवा डुबी जाई दक्स आवी गया, छड़ी पुकाराई रही छे, बदा उभा थे गया, यह मने खबर न पड़ी, उभा न थया अन एक दक्स ने मानी मानसनों सुभाव छे, केतला उभा थे यह एन देखाणू, कोण उभू न थयू, यह बराबर यहनी याद राखियू अड़ाड अपमान लाग्यू, एक तो पूतानी दिक्री, यहने सिव साथे परणावील यहतले जमाई पन थाई, यह तरीके जमाई राद तरीके पन यहने मान अप्पू जोई यह, गणी बधी रिते यहने लागी आवियू, अन इतिहास्यम कहे छे, ना थी केतला प्रस्णो केवा मोटा विखवादो, केवा मोटा युद्धो थया, भगवान स्री हरी नो विवेक, कोई वडील माटे, केवो विवेक तमें जोऊ स्री जी महाराद नो, आसीद बगत, दादा खाचर, यहना बापू जी एभल खाचर, एभल खाचर ना भाय जीवा खाचर, यह टले, दादा खाचर ना तो वडील थ है, औने आमये, दादा खाचर नू जी रजवाडू, एभल बापू जी रजवाडू, जही आरू होतू, बन्ने भ़ायो वच्चे भागी दारी मा होतू, यह टले, जीवा खाचर नू मोटो डेलो गणाए, मोटा बापू के वाय, मोटा दरबार के वाई मिमान आवे तो पेला त्याँ जाई मंत्रना करवानी होई तो पेला त्याँ थाई मिटिंग करवानी होई तो पेला त्याँ थाई अने स्रीजी महराद ने रेवानू क्या दादा खाचर ने त्या संतो हरी भक्तो वाहवा को नी करे वखान कोना थाई दादा खाचर ना जिवा खाचर ना पेट मा एवु तेल रेडायू महरात तो खुब मरिया दा रागता स्रीजी महरात ने जिवा खाचर नो के वो संबंध तो आमा अगल कथा आख्या आओवानी जे पड़ एटलू बुदू मान पेडू छे केकलू तमेयने संतो षो दादा खाचर नो दिवशे दिवशे संतो मा सतसंग मा हरी भकतो मा व्याप बधवा लागयो बधा दादा दादा दादाज करवा लागया जिवा खाचर ने गमे नहीं इर्ष्या, अदेखाई, मान, क्रोध, एक पची एक बदा दोसो उभाथवा लाग्या दादा खाचर नू अहित करवा माट्याने खडा रोकाविया दादा खाचर नी जमिन दबावडावी दिधी घणा बदैवात कावत्राव कर्या चताय बद्धा माती स्रीजी महराज हेमकें बार काडिली था हवे ने थयू क्या दादा खाचर ने बचावनार कोण छे आँ स्वामी नाण भगवान छे मानसोने फोड़या मुट्टी लालच आपी स्रीजी महराजनू वेल्ली सवारे माथू कापवा माटे भगवान स्वामी नाण विवेक केवो छे ए मारे वाद करवी छे दिरत केकली बधी एमा छे सदगुणना सागर भगवान छेन वेल्ली सवारे भगवान स्रीहरी स्नान करवा जाई अने भगवान स्वामी नाण नू माथू कापवा माटे भगवान ज़ियारे एकलान रात ओध समय law believe नोउं तोईलेट जुना समय माँ बार जया नूँँए अन्त्रयायवी महराज छे वहली सवारे नावा जयाअबातरूम जत टोईलेट जवा भगुजी ने के मारी साथे चालो भगुजी के पन महरात तिया अमारी आगना चे ने तलवार लेन चालो स्वस्त्रव पाडिन आववानू ज़े टोइलेट जवानू तिया तलवार नी जरूर पड़े तिया पहरेदारो नी जरूर पड़े अंग्रक्षोको नी भगुजी तो अगनां कित छे सारू महराज बुकानी बुकानी बांधी आथमा खुली तलवार लेन आववा महराज के तमे आगल चालो तमे पाच चालो भगुजी ने नक्की थाई गयुँ गम्यत ये डालमा काड़ू अने भगुजी जेवा सामे चालता हो आख्याम पुरूथवी ध्रूजे हां भगुजी तो येवा बढ़िया हता पुरूथवी उपर धब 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 अवाज संबलाई इना पगलानो येवा भारे पग येवा बढ़वान हता सुर्वीर येवा पकड़ाई गयु कावत्रू अने पछे महराज केने मार सो ने तलवार लेएलो जीवा खाचरे पोतानी तलवार सोना नी मूठवाली आपेली कोने मार नार देंगे तू जो स्वामिनेननु माथु उतारी इस तो आ तलवार ने आ तलवार तो तने मलसेत सोना नी मूठवाली पड़ मार ओर्धो गरास तोने आप dabei देंगे आतली मोटी लालंचापेली ई जीवा खाचरनी तलवार येनना ना मूठवाली येनान मुद्रावाली येनान नामवाली ये महराज लिवराय ली थी मानसने जोड़ी मूख्यो महाराच पाछाएवा सभवाम बेसी जाए रोजना क्रम प्रमाने जिवाखाचर दर्शन करवाएवा अत्थाई चे जे भगवाननू माथुक आपवा माटे रात्रे मानस मोकले छे ये सवारे दर्शन करवावे पगे लागे सामे बेसे भगवान स्रीहरी मारे केवू छे ए तेम छता जिवाखाचर साथे बोलुवानू विवेक चुक्या न थी बाके माथुक आपवा माटे आवीरित्य मानस मोकले होई और एक आवतरु खुलू पड़ी जाए ने पच्छी विवेक चुक्या वगर रेकुई भगवान स्रीहरीनो विवेक हमना गुरुजी ये किटली सरस्वाद करी हती तमें जानों छो के परिवार होई के सत्संग होई दरेक जिग्या ये बे भग तो रेवानाज एक मुटा थवानान एक नाना थवाना कोई पन समाज मा आ बे भग पाड़वा न थी पड़ताए नी मेचे पडिज जाईजे साची वात ने ओटोमेटिक पड़ी जाईजे केकली सरस्गुरुजी वात करीती मंदिर मा आपने बद्धी वस्तु साचविये बोलवा मा साचविये चालवा मा साचविये पन घर मा एका बिजा प्रतिय आदर न होई एका बिजा प्रतिय विवेक न होई एका बिजा प्रतिय मर्यादा जो नरखाती होई तो यह सत्संग इकाचो सत्संग अधुरो सत्संग छे परलोक मा तो बगाढ़ से आपड़ू पन आलोक मा पन बगाढ़ से रामदाज जी स्वामी ने वृद्ध जानी स्रीजी महराज बासेज बेशारता सत्संग नी कथा पन एवी छे रामदाज स्वामी ने महराज हम्मेशा बाई कईनेज बोलावता बाई स्वामी एम कहता एतला माटेमनू नामपडू भाई रामदास्वामी, महराज अमने भाई कहता अथवा भाई स्वामी कहता, त्यार्ती सत्संग मा इ रामदास्वामी भाई रामदास्वामी तरीके प्रसिद्ध थया, महराज आउ सनमानापता, अने सु केता रुद्धो विनानी सभा सोबती नथी, वृद्ध ये अनुभवनु प्रतिक छे, जेने जाजी दिवाली जोई छे, जाजी घंटीनो लोट चाख्यों छे, जेने जिवनना कपरा जाजा एवा अनुभव कर्या छे, एटला माटे सास्त्रमा कहवाई छे जे घरमा वृद्ध नथी, ए घरमा क्यारेपन संपत् अभिवादन सीलस्य, नित्यम रुद्धो पसेविनह, चत्त्वारी तस्य वर्धन्ते आयुर विद्या यसो बलम, वडिलोंने माना पे छे, वडिलोंनी सेवा करे छे, एनी चार वस्तु कायम माटे वद से, एक आयू हुँ, आयूस्य वद से, कान के वडिलने ज्यारे जरे मान आपे एने पगे लागे एने सनमान करे एनार दिमाथी राजीपो वर्षे भाही तारू सारू थाय आयुस्मान भव भगवान तारू सारू करे अमारी उमर तने मले अमारा सारा दिवसो तने मले राजीपो तो यह ओच्छेने आयुस्य वधे विद्या एनी बुद्धी व बलम एनू बलवधे। आ कथा माथी एक एक वस्तु आपने पन सिखवा जेवी अपनावा जेवी छे। श्रीजी महराज एकवार। महराजने वडिल संतो प्रत्य खुब मान। मुक्तानंद स्वामी दिग्वी जे करयो वडोद्रामा जेजे कार थयो भगवान स्वामी नामनी धजाव फरकवालागी। मुक्तानंद स्वामी ना आकारिय थी स्रीजी महराज अत्ति सै राजी थया। पेंडा मगायवा, पतासा मगायवा, साकर मगावी खुबा भरी भरिन जे आवे। लो लो आपडा गुरु मुक्तानंद स्वामी वडोद्रामा दिग्वी जे करयो। सास्त्रार्थमा डंको वगाडयो। अमारा नामनी जे करावी थी। स्री जी महराज खुबा भरिन साकरा पे attending मुक्तानंद स्वामी नामना संथ एनै महराज अपवाजाई। महराज थो इतला बदा गुणतुभरही हता। मुक्तानंद स्वामी ना अ महान कार्य थी महराज ने अत्यंत आनंद हतो। अपे अने ह्रिय रियानन्द सौमी येतलू बोलाई अरे महराज अतला बधा फुलाई ने फाट्या चोँ छुँ मुक्तानन्द स्वामी ये कई मोटा वागमारी नाक्यो माया तमें अमने मुकल्या होद को तो अमे सास्त्रतमां विजेक करवाना हता आवासु गांडा थेया जो अने स्रिजी महरादने एवु दुख लाग्यु एवु दुख लाग्यु मुक्तानंद स्वमी जेवा सारासंत मुक्तानांद स्वामि जेवा महानसाधुनुकेकलु महानकार्य, जे वडुद्रा नगरी, पंडितों नगरी कहवाई, छोटी कासी कहवाई, त्याना प्रकांड उदभट पंडितों बेठा होई अनि उद्भट पंडितों एक साथु सामे बेशी पेला पाँच पाँच सीह जेवा चाले वाजुती प्रस्न पुछे त्राण त्राण दिवस सास्त्रार चाले अनि अमारा एक महान संद अटलो महान विजह करे अनि आ सद्गून आ प्रसंसा सामभ़ी न सके जिर्वी न सके इतला स्रिजी महाराज उदास थे गया इतला उदास थे गया महाराज कोई साथे बोले ने कोई पन साथे बोलवानू बंद करी जिदू जमवानू बंद करी जिदू पानी पिवानू बंद करी जिदू महराज के अमारे सत्चंगमान थी रेव। अमें नक्की भागे जवाना पची तो मुक्तानन दे स्वामी आयवा स्वामी खुब रड्या आपड़ा संप्रदैनु प्रसिद किर्तन आद्रेज गामनिया लिला महराज आद्रेज महाता त्यारे एहरी हयाना हार छो एह जिरेत में हरी हयाना हार छो अरे सेजतना सनगार छो जिरेत में हरी हयाना हार छो स्वामी ये महराज ने कईऊ महराज एकाज साधुये कई केऊ बोलू कईक एकाज साधुये भूल करी येनो दंड आखा सत्संग ने तमे आपसो तमे जानों छो महराज एक प्रेमी ये जिए जन ना प्राण छो महराज असत्संग ना प्राण तमें छो ऐसत्संग मा कईक एवा प्रेमी भक्तों छे कि तमारा विरहे करीने तमारा वियुग करीने बद्धाना प्राण निकली जसे महराज तमार्या सत्संग माती जतुजरेवूतु तो सत्संग नी स्थापना सुकाम करी गुर्देव रामानन समी तमने सुँ भलामन करे छे आम जारे मुक्तानन समी टकोर करी मुक्तानन समी वढ्या पन खरा, मुक्तानन समी विननती पन करी ए नेना ठरे छे जोईने रे मारा नेना ठरे छे जोईने जे दिन मा दर सननव पामूरे ते दिन वे ते रोईने रे मारा नेना ठरे छे जोईने આમ જારે મુક્તાણંદ સ્વમે વિનંતી કરી ત્યારે श्रीजी महराज स्वामी उपर खुब राजी थया स्वामी ने भेटया स्वामी ने कयूक स्वामी आज अमे नक्किया सत्संग छोड़िने जतारेवाना हता गम्येतलाना प्राण निकलेने में पाचा नावत पड़ स्वामी तमारा जेवा साधुनी आगड में परवस छीये तमारा जेवा साधुनी आगड अमें अमारू धारू छोड़ी दये छीये ड़ुयू বྭથ ཇ નો ཏ বསે 색깔ར axon འི। बड़ीलों ने कई मान न आपे तो महराज ने न गमें महराज बेठा छे महराज नी पास एक साधू धाबली पात्री छे इबेठा छे विवेक एकले सुँ एमा मुक्तानंद स्वामी आयवा विचरन करता करता स्वामी ने समाचार मल्या के नजीक नुगाम त्यां सरोवर ना काठे महराज ने संतो छे स्वामी तात कालिक त्यां आवे सभा चाले छे स्रीजी महराज बेठा छे बाजुमा संतो धाबल्यों नाखिने बेठा छे मुक्तानन्द स्वामी आयवा, स्वामी सभामा बेठा, पण कोई संतोने येम याद नायवू, कि स्वामी आयवा छे तो आपड़े आपड़ू आसन, स्वामी ने आपड़े, स्वामी तो धुडमा बेशी गया, स्री जी महाराज एकला बदा उदास थे गया, एकला बदा अधारे त्यारे संतों ने खबर पड़ी कमें विवेक्त चुक्या समझानू तमने रुद्धने माना पिए वडिल व्यक्ति होए ने एनू ध्यान राखिये कोई भगवानना भगत होई गरीब होई एनू ध्यान राखिये कोई बिमार होई एनी मरियादा साचव या आदेस अमेरिका मा तमें जो हैंडीकेप माटे बद्धी जिगे केटली सारी सुविधा स्टोर मा जाओ तो एनू पार्किंग अलक छेके ने इनना माटे बात्रूम नी सुविधा सारी एन्डीकेप येटले कोई विचारो अपंग छे कोई लाचार छे कोई डिसेबल छे कुद्रती खोड खापन वालो मानस छे येने तमें दरोत धक्कोज मारसो भगवाने जेनी साथे जेन याई करू जुदी वस्तू छे कोई बिमार छे कोई वृद्ध छे कोई वडील छे येर ने मान नहीं आप्ये नुसं मान नहीं जल आविे तो एनार दयनी जे आह चे येनी आत्रटी जेक खळायी छे ये तमारी आयुष्य ने तमारी बुद्धी ने तमारा यस ने औने तमारा बढ ने 44 वस्तु ने नास करे जे आउ शास्त्र कहे छे बिजा वरुद्धनी क्या वाद करो घरना सगा माता पिता वरुद्ध थाए पची छोकराव केवा रंजाडे छे केटला दाखला जो या केटला दाखला हमना थोड़ा दिवस पेला आफरीका थेक हरी भगतनों मेशे जाएवो के स्वामी मारा बापुजीनों सोभव एटलों खराब थतो जाईए छे सिक्षा पत्री मा तो वाचिये छे के माता पिता नी सेवा यावध जीवन करवी पण स्वावे हमैं अवेम लागे छे क्यवे हत थाई छे शिक्षा पत्रीनी आग नमारे लोपवी पड़सेhmen सु करिए आपने केवानू मन थाई तमे नाना हता त्यारे सुन तमारो स्वभाव सारो हसे माना पेटू पर लातो नहीं मारी होई माबापना खोड़ा तमें बगाड़ा नहीं होई तमारा गम्मेवा कड़वा स्वभाव तमारा गम्मेवा तोछडा स्वभाव तमें लातो मारता आशो, यहना कपड़ा बगाडता आशो, गम्मे तेम उल्टी करता आशो, गम्मे तेम खावानू बगाड बगाडता आशो, गम्मे ते तमें लग सारा नर्षा काम करता आशो, पन तमारा माता पिता यह तमें नाना हता, तेर कोई ने फरियात करी? माता पितानों स्वभाव जोवानों दिक्रणों अधिकार छेज नए आ बुद्धिनी वात नथी समझो ज़न तमे आ बुद्धिनी वात नथी सरद्धानी वात छे, सरद्धाने वास्तविक्तानी जे माता पिताये तमारों नानपणमा स्वभाव जोयो होत तो तमारुसुनु थात। घरना वृद्ध माता पितान नथी साच्पी सकता। आपना गुरुजी है। आपनु मंडल, एकले दादा गुरुजी। दादा गुरुजीनु मंडल एकले जवेरभगतनु मंडल। जवेरभगत वड़तालना खुब महान पार्सद। पन जवेरभगत चल्ली वस्थय खुब बिमार रहता। 14 जो तमने ताइम मले तो आपने गुरुजी पासे कथा सांबल। गुरुजीना मोढे, जवेरभगत बिमार हता। जवेर भगतनी छेली अवस्था आती आखु वडताल जाने। वडताल ना जुना बद्धा साधु ओ जाने आसित भगत। जवेर भगतनी केवी सेवा आपड़ा गुरुजी ये करी छे। मुझ केवा ए मागो छू, कोई वृद्ध थाई, येनो तम्हें स्वभाव जोसो, कोई लाचार मने येनी उपर तम्हें तर्क करसो येहूं करसे, येनो स्वभाव, येनी सामे आर्गुमेंट करवानी तमारो अधिकार न थी, येनो राजी पो लईलो, येने सेवीलो, तमार येकवा ते लाचार होई, बोलवानू तोछडा तो बूलता होई, तेने येम ना को तमने भान छे के नहीं, गमे तेम बोली ना खोच पाच जणानी वच्चे, टुकमा, रुद्ध अने वडील, येनू जयरे सनमान जड़वातू न थी, येना घरमा महा भारत थाई, नथी, एकला माठे समाज मां कहवा मायवू, ज्यान पहुचे रवी, त्याँ पहुचे कवी, अने ज्यान पहुचे कवी, त्याँ पहुचे अनुभवी, अनुभव नो बूह मोटो महीमा चे, अमेरिकाना को एक सारा लेक्षके तो त्यांсли दिल उख्यु छे, दुनियानी दुनिया नी मोट्टामा मोट्टी उन्यवर्सिति कई अनुभवी मानस नी साथे रहवूत्य। नरिंद्र मोदीनो अनुभववाचो अटल बिहारी बाजपेनो अनुभववाचो अप दुलु कलाम नोभिव अनुभववाचो अपना गुरुजी जह्येवा मोटा सतपूरुसोय अनुभव वाचो दादा गुरुजी जवेर भगत आवा मोटा मोटा नी साथे रया यमनी सेवा करी यमनो राजिपो मेलगो आन मिलकत छे अनुभवी मानस नी साथे रेवू एथ दुनिया नी सवथी मोटा मोटी युनिवर्सिती छे सवथी मोटा मोटी पाट साडा छे स्रिजी महराजी एतला मात एक प्रक्रण चला वेलू बे युवान साथुन एकला क्या नी मुकलवान आव प्रक्रण चला वेलू बे युवान साथुन क्या एकला नहीं जवानू एक युवान होई तेनी साथ एक वुरुद्ध होई वुरुद्ध छे, कोई अनुभवी मानस छे, कोई ठरेल मानस छे, कोई जाजा जिवनना अनुभव करी चुकेल मानस छे ए मानस कदाच बोलवामा, चालवामा, युवान जेतलो सक्री देखाई नही पड़ेना अनुभवना अधारेना निर्णै हम्मे सैवा हसे, येनों अनुभव करी के वो हसे, के तमने मुट्टी आपत्ति माथी बचावी लेशे इवी तो केटली बधी सास्त्रों नी कथाओ छे, बहु जाजी कथाओ मारे नथी केवी, पन आज नी आ कथा मा थी आपड़े सिख्षिए जो के आपड़ा सत्संगी परिवारों मा बहु सारू जोवा मलतू होई छे, पन तेम छेता घणी वार, सारा सरा अरी भगतों पोताना मोटा भई ने गम्मे तेम तो छडा सब्दे थी, पोताना माता पिताने गम्मे वा हरी भगतों सत्संग ना बले माता पिताने गम्मे त अपड़े बतावानों छे अरी भक्तोंने एक गुरुजी लुया धमनी कथामा वीडियो मा कि दूच्छेन तमें साइं बलूगत ने एक अरी भगत ने तो गुरुजी बहुत टोक्या गम्य तेम तो इतारा माता पिता छे माते वुरुद्ध व्यक्ति वडिल व्यक्ति एनू महराज केवु सनमान जाड़ावता रामदास्वमे ने पांसे बेशारता आउ समझीने श्रीहरी वुरुद्ध संतोंने बहु भाहु थी बोलावता अरे महराज साधोनी केवी सेवा करता स्रीजी महराज गडपूर मा हता सांज थाई चुकी सुवा चताता महराज पुछिव के स्वरुपानन स्वमीने केम चे स्वमी बोव बिमार हता कईयो के महराज स्वमीने स्रीरे काली कलत्रा चे अत्यंत ज्वर चे असहिय पीडा चे महराज सुवा न गया साधोनी धर्मसला मा जाई स्वरुपानन स्वमीनी पासे बेशे सांबल जो स्वरुपानन स्वमी सुता चे मा थे हाथ मुखे अरे अरे स्वमी तमार उसरे आकलू बदू गरम स्वमी केम चे स्वमी पनेवा मजबूत है स्वमी के महराज टटु दुबला है लेकिन अस्वार तो बड़ा मजबूत है आ देह एक टट्टू एकले घोडू छे आ देह दुरबढ छे अवे देह असक्त थेयो उरुद्ध थेयो छे पण जी आतमा आय तो बढ़ियो छे माहराई पण देहमा पीड़ा छे अत्यंत दाहा छे स्वरुपाननस्वमीं बोलिया माहराज तमे पधार्य तमारा दर्षन थे खूब सानती थाई स्वरुपानन स्वरुपानन स्वरुलियो माहरज आप तो विश्राम करो कियारे स्रीजी महराजीम बोल्या, स्वामी अमारा दर्सनेकरिन तमने जयम सांतिवले छे जयम तमारा जयवा साधूना दर्सन करी मने सांतिवले छे स्वामी बेशवादो मने अक्थी राद स्वरूप न शमीनी पासे बेठा मांदा साधुनी करवी सेव वलिट के सुराखवी टेल कोई बिमार होई येनु ध्यान राखव येनी सेवा करवी कोई वृद्ध होई येने मानापव महराटनौ अस्वभाव हतो कोई संतने के हरी भक्तने कोई तकलीफ होई तो स्रीहरी तर्तत तेने सहाई करता येनु दूख टालवा माते तर्त प्रयत्म करता। हरे जानको दूख जो होई। हजी घणा वर्सो दुखाल पड़ से पन केम। जे गाम्मा पाखंड होई। जे गाम्मा अनिती होई। जे गाम्मा धतिंग होई। त्यां दुखाल पड़े कईू धतिंग कईू पाखंड आपना गाम्मा नवु टिलू नवी कंठी नवु नाम नथिया हुआ स्वामिनाणिया बधा। एना पापे आवर्शाद नथि था तो। राजा वाजाने वांद्रा एने कौन समझावे। राजा ये बद्धा हरी भक्तों ने भेगा करी जेलमा पूरी दिधा। तमारा भगवान स्वामियन जो साचा होई तो वर्शाद पड़े। तो छुटा करू नकर छुटा ना और ये भक्तों बद्धा जेलमा श्रीजी महराज जम्वा बेठेला सांजे महराज जमाने उभा थे गया। ब्रमचारी के महराज केमारे नथि जम उदास थे गया। गोविंद्राम ने बुलावे मेगली रात ती वर्शाद के मारू काम ये अंधारी रात रे चारे तो मासा नो वर्शाद पड़े गुजरातमा अन ये समय श्रीजी महराज रातरे पत्र लखे। हिम्मत नो पत्र ये महराज नो लखे लो पत्र ब्रह्मान शोह किरितनमा गुथอย ये हरी जन साचा रे जे उरमा हिम्मत राखे। भक्तог हिम्मत राखे। जे साचा भगवन न तुम्हें जो मेप जुओ तो केटला दिवसे 15 दिवसे तो माणस 4 ने पौँचे रात्रे महारात गोविंद्राम ने के गोविंद्राम आ पत्र अत्यार न अत्यारे तमारे बुरानपूर पौँचाडवानों छे इभक्तनी निष्ठा पन केवी सारू महारात तमारी यागना चे अमना नमना आउपडू अमना आपड़े कोईने कई गंश्याम दादा लोकागण अत्या नत्यार्ते मारे इंडिया कंडारी गूरु कुल्पम चावर चालता थे जाओ दाजाके पन स्वामी रस्तामा दर्यू आवया जे अंधारी राग यहमा पाचो वर्सात पड़े यहमा चेक बुरानपुर जवानू रस्तामा केटला जंगलो केवी मोटी मोटी नदियो यह भक्त पने वही निष्ठावाळा पन यहो वर्सात पड़े गडपुर नी बार निकला ते तो गेलामा पूर यहू चाले क्या आमने थे थोड़ी वार आया विशामो खाईलाव आराम करलावन सवारे वेललो पाचो बराबर रम रम आविन उपड़ी इसने यहाम थोड़ू टेको देन आम आख बंद करने एकाच जोलू आवेन जागे जातो सिधा बुरानपुर केवानू सो हरी भगतोने तकलिफ आवी महारादने जमवानू न भायू महारादने उंग न आवी सारंगपुर मा रात्रे सुता चेन वर्साज एवो पड़े एवो पड़े एमा देवा भगत इनू घर आखू पड़ी जवानू घरमा पसुवबाईद्या चे मानसो सुता चे अरे अरे अमे गाम्मा चेन अमारो हरी भगत ये आखो घर नी अंदर दबाई जाए येना धोरो मरी जाए ये मरी जाए केम चाले आख्छी रात स्रीजी महाराज घर नो भार पुताना खंभाव पर पकड़ी राखे कोई पन भगत ना दूखने महाराज सहन करी न सकता सामबली न सकता एटला माटे तो कोई कयू छे कि साधुनु रदे क्येवू એ સંતર દાય નવ નીત સમાન સાધુનું રદય નવનીત એટલે માખણ જેવું છે નવનીત એટલે માખણ નીચે ગરમી પોતાને તાપ લાગે ત્યાવ પીગળે ચે પણ પોતેક પીગળી જાઈ જઈં જઈં ખાવે એપણ પોતે જોઈ સક્તા નથી દુખીયો દેખી ન ખમાય દયા આનીરે તેનું દુખ ટાળવા માતે તરત પ્રત પોતને કાઈ દુખ આવે તો તેને ગણકારતા નહી હરી ભક્તને આવેલું દુખ તેવો સહાન કરી સક્તા નહ આપકો દુખન ગિનત કછો હરી જન દુખન સહાત એસે મહા પરમારથે અરે સબસે અધેક કહાત આવા તેઓ સવથી અધીક મહાન પરમારથી હતા સમગ્ર સતસંગ્યો પણ જે કહાઈ કામ કરવું હોય તે કાર્ય કરુવુ હોય હાવુસ લેવુ હોય નો બિદનેશ કરીએ એ કાદવારતો ગુરુજીની આગના લઈએ મુટા સંત એમ આપણે કાર્યે સરું કરીએ પેલા પૂછીએ ગુરુજી આકામ કરું છે નવો મોટેલનો બિનેશ લેવો છે ગુર આમ આમ છે આમ આમ છે જે તમારી આગના હોએ ને તો પડીએ એમાં ગુરુજી કાં મને લાગે મારાતની આગના આપણે બિજુ કસુ કરવાન નથી પેલો જ કરા કરશે આપણે તો ખાલી બાસ આટ્લુ રોકાનજ કરવાનો છે ગુરુજી ભૂત વર્તમાનને ભવિશ્ય આ બધુ પોતે જાનતા કોઈ ને કઈ કહેતા નહી સ્વેમ નિરમાની પણે રહતા મળીને આવ્યા પોતા ની સાથે અનેક પ્રકારનો પુજાપો લાવ્યા સભાની આગળના ભાગમાં જાતના તે પુજાપો લાવ્યા હતા વિધી પ્રમાણે ની પુજાની રીતો મયારામ ભટ જાણતા તેમણે સોળ મયારામ જાનત વિદેતે મયારામ ભટ સોળ પ્રકારના ઉપ્ચાર અલગલગ આપણે મહા પુજામાં કરીએ છેતે ને ભગવાન ભગવાન જેવા મોટા સંત આવે ત્યારેના ચરણ ધોવે ચરણની પુજાકરે પુજાકરે પુજાની પુજાની માળા કે ફૂલ એને અરપણ કરવા માવે કુંકુમ નો ચંદલો ચાંદલો કરવા માવે અકષત લગાવા માવે કેસર ક ચંદણની આડ કરિને કુંકુમ નો ચાંદલો કરીઓ જેમાં સુંદર સીરપેચ બાંધેલા હથા એવી સોનેરી પાગ મસ્તકે ધરાવી સીરપેચમાં જળાવની વાકી કલગી હથી મોતિના તોરાપણ મસ્તક ઉપર ધાર્યા બંને કાંમાં જળાવ મોતિના કુંડળ ઘણી ઓસ્યારી થી પહરાવીયા સુંદર સોનેરી સુરવાળ પહ અમોપણ પેરાવ્યા છાતી ઉપર સોનાને મોતિના હાર ધરાવ્યા ભુજાવ ઉપર જળાવ બાજુબંધ ધરાવ્યા અની કિંતી સાલને અમુલ્ય દુપટા ઓધાડિયા પછી કપૂર્થી આરથી ઉતારી તે પછી સંતો પારસોધને સંગાર રોજનવા વસ્ત્ર રોજનવી ક્યારે આપણને ધરોત થાયજ નઈ મહારણની મુર્તી પણ એવી છે સંગારો પણે વાચે આજી કેવા સરસહાર હતા જોયાન દાદા આમાં વરણ નઈવુ એઉડ લાગે ના પણને તે મણે પણ પ્રેમ ભાવથી સ્રીહરી ની પૂજા કરી તે સીવાય ત્યાના સ્થાની કરી બક્તુમાં વીપ્ર દ ફરીને પોતાનો અનંત પ્રતાપ દેખાડતા હતા મહારાજની પધરાવણી પણ કેવી સરસ્થથતી આપણે ત્યા દેવી લોકો હોતા તે સ્રવોતમ પ્રતાપને સમજતા હતા પણ જે આસુરી લોકો હોતા તે આવા પ્રતાપને દૂર પાચલ બેનો હોય આબધી મર્યાદાવો જોય સામન્યમાં સામન્ય માનસોને પણેમ થાય આ હાહા આ ભગવાન ભાવ થાય ગોણ ગ્રહણ કરે શેવા કરવાનું મન થાય સત્શંમાં જોડાવાની ઇચ્છા થાય પણ પાપી માનસો હોયને દુષ્ટ માનસો હોયને એને આ દરસણ કરને પણ આવળુંજ પડે આઉગુણ લઈને માથે પાપ પહી નસકે એને તો અંધારુજ દેખાય એમાપણ કાળું દેખાય પાપ ભરતા એમાં માહરાજના સમયમાં કેતલા પગે લાગ્યા આતમનિષ્થા આદી સંપણ સંતો પોત્પોતાને સ્થાને આવીને બેશિ ગયા પછી શ્રીહરીએ કહીં છે એટલે મંસ્ય જાતીના કોઈએ પણ તે પાપ કરવા નહી ભાગવતમાં સુક્દેવજી મહાતમાયે ચોરી પરસ્તિનો સંગ માંસ દારુ આજે વર્તમાન છે અધધરમ થી વયસ્નો થી કુટેવો થી છુટુવુ એધ વયસનો વિશયો મંદીરમાં આવતા હોય પુજાપાટ કરતા હોય પણ પીવાનું ચાલુ ખાવાનું ચાલુ પડી જગતના વયસનો પણ પચાવી જાડે એના જેવતું કોઈ પાપ નથી વચના મરુતમાં મહારાજ કેતો મૂરખ રસીક છે ભગવાના કિરતન ગવાતા હોઈ ભગવાના કિરતન સાંબળા પછી જેના કાન જગતના સબ્દ સાંબળવા માટે તલ અવની પર આવી વાલે સતસંગ સ્થા પ્યો એ હરી જનો ને કોલ કલ્યાનનો આપ્યો રાજ અકસરના વાસે વાલો આવ અવની પર સ્રિજી મહારાજ વર્તાલ જતાદા જે ગામાં થી નિકલે ચરોતરના બે ચાર ભક્તો જોડાઈ ખબર પડે સ્રિજી મહારાજ આઈવા છે દરસણ કરવાવે આરતી ઉતારે મહાજ માટે કઈ બર્થી પેણા લઇવા હો લાગતા જાય ચરણ સ્પરસ કર્તા જાય પોતેગે ભેટ મુક્તા જાય એમાં એ ઘરી ભગત એને મહારાજ ના આ ક્યાં થી લી થી તમે અરે અરે માહરાજ તમારા માટે છે આમારા માટે પણ ક્યાં થી લી થી માહરાજ ને કહે આપણે આઉતાહતાને રસ્તમ એક સરસ ખેતર હતુ એમાં એવિસ ચોળા ફળી ઉભીયતી સરસ મને આમારા માટે તમે અધરમ કર્યો સુકીદુ આમને પણ તમે અધરમના ભાગિદાર બનેવ્ય મહરાજ ઠપકો આપવા લા મહરાજ કે સ્વામી અમે જાણીએ છે ગાના ગામના ધંજી સુતારદને અમે ઓલખીએ છે સ્વમી સારિરિતે મુક અસત્યનો ત્યાગ એજ સત્નો સંગ છે અધરમથી દૂરથવુ એજ ધરમની સરુવાત છે હવ્યા કળયુગનો નવો ધરમ અક્ષર જિવણ સવમીનો પત્ર છે પોં જાજો ને લગ્ભગ થોડા વર્સો પેલાજ સવમી આપ રુથવી પ્રગટ થયા કચમાં આતા અક્ષર જિવણ સવામીએક કેટલો સારો સારો સચંગનો એ બાગ ખિલ્ય પણ સવમીએક પત્ર કત્ર લખ્યઓતો કત્ર લખ્યઓતો સરોવાતેલે આફરીકા એટલે સ્વામીએક પત્ર લખ્યઓતો એ હરીબગ્તો આખ્યઓ પત્ર ધર્મનીમું ઉપર છે કે જો ધરમનીમેમતી ભષ્ટ હોએન મંદીમંતે મંદર્યું પગથ્યું ચડ કે જે મૂદેથી વેદે બોલતા તન બીજું બોલતા તન બીજું બોલતા તન એવા સૂરો હથા યગનનું હવિષ્યનું અનો હવિષ્યન નો હવાનું પણ ખાતા આતા આ અસૂર પણું છે આ ધર્મનું બો વિક્રાળ સવરૂપ છે કે તમે આવાન લાયક નથી એને છોડી દીદો અધર્મ કરે છે જગતનો ડુબેલો માનસ છે જગતનો પાપિ વયક્તી છે પતિત આપડે આપણા ધર્મ ને કુટેવો ને વયશનો ને ભેશનો ને ટાલી નસકીએ સ્રીજી માહરાજ કયારે રાજી થતા દર્મે સહી તજ ભક્તી કરવી ધર્મ છે અમને બહું વાલો રેમ વાલો કહે વારે વારે રે ધર્મ વાળા સાથે હેત મારે રે એમ વાલો કહે વારે વારે રે દર્મ વાળા સાથે હેત મારે રે એમ વાલો કહે વારે વારે રે ધર્મ છે અમનેબહું વાલોલે એમાકહે ધર્મનો લાલોરે એ ધર્મના પુત્રો છે गामडे गामडे जता, ये पन एज करता, कुटे वो छोड़ावे, व्यस्नों छोड़ावे, आधतो होईतो छोड़ावे, कि खोटु करता होईतो छोड़ावे, पछी कंठी पेरावे, पाच वर्तमान तमें जानोचो संतो आपता, ये पाच वर्तमान जे धारन करे, येने कंठी पेरावता आ कंठी पेरावानी मर्यादा ओछे गम्मेच ने गळामा कंठी नाखिदी दिएकले कंठी तेनु कल्यान नथी थतु पन पांच वस्तु छोड़ी दे दारुज माटी चोरी अवेरी बतलुने वतलावुने या पांच वस्तु छोड़े औने पचि जेना आप, कर्म और यमदूत आप पांच जीवव्यक्ति थी यानी कायमने वाटे भगवान रक्षा करे थे काल थी भगवान बचावे आ कंठी सामान्यन थी आ कंठी एनो केटलो मोटो महिमा छे अमेरिकाना सिटिजन्शिप नो स्टेम्प आगे ने अमेरिकानी सिटिजन्शिप मले ने अमेरिकाना विज्जा मले ने येना बेनेफिट तमें जानो छो एना करता अनंद गणो महिमा कंठी नो छे काल, कर्म, माया, यमदूत येना भईथी मुकावनारी छे कालना भैथी मायाना भैथी पापना भैथी कर्मना भैथी यमदुतना भैथी या पांच भैथी आ कंठी आपनी रक्षा करे छे कंठी एकले भगवाननी सरणागती आपने भगवानने सरंडर थया भगवानने आशरित थया भगवाननी बद्धित जवाबदारी चे आपने छोड़ावानी मुकावानी संचित कर्म मात्र बालवानी जवाबदारी भगवाने लैली दी पन क्यारे आप पांच वस्तु आपने छोड़ी देए त्यारे माटे जोनी खुब सरुवात मा वात करी उत्रायनिना पवित्र परवदने दिवसे आपने पन महराजना चरणों मा प्रारतना करीए आ कथा समबलनारा तमाम भक्तने महराज एवु बढ़ापे इती श्री सहजानन्द स्वमे सिस्य शिद्धानन्द मुनी विरचित श्री हरीचरित् सागरना तृतिय पूर्मा भाडेरना राजानी रस्वय तथा सेवा पुजा स्विकारी ए नामे दस्म तरंग समाप्त थयो बोलो घनस्या महराजनी